सब्सक्राइब कीजिए टेक्टाइ इंडिया चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए कुछ नया देखकर सीखने के लिए हलो फ्रेंड्स टेक्टाइ इंडिया में आपका स्वागत है आज हम फिर नए गैजिट के साथ आपके सामने हैं यह है पी एसक्टेंशन के बलो कि यह कुछ इस तरीके का हमें मिला है यह हमने अली एक्सप्रेस से ओडर किया था यह तकरीबन हमें 1200 रुपे के अफ़पस पड़ा है कि यह देखने में बहुत ही अच्छा है इससे बहुत ही प्रीमियम लुक आएगा हमारे सीप्यू का इसमें एक तरफ फी मेल और साथ में यह के बस्त दिये हुए है जीपी यू के लिए और ग्राफिक्स पावर सपना के लिए और इसके साथ कुछ गेम्स हैं इसको अर्जस्ट करने लिए यह नाइलाउन कोटेड है चलिए से सीप्यू में स्ट्रॉल करते हैं अब हम अपने सीप्यू का टैंपर क्रास अटा लगते हैं कि एक्चुली दो रीजन था इसे मंगाने का पहला रीजन कि आप मेरे लास्ट देख सकते हैं कि मेरा पी एस्यू का जो पावर सप्लाई है वो मदर बोर्ट तक तो पहुच गया लेकिन वो कैबिनेट में टाइट ही नहीं उपाया क्योंकि वह चोटा था तो पहला रीजन आ लिए था और दूसरा रीजन थै कि यह बहुत रंग भे रंग वायवाय था जी कि एक्दम अच्छे ही लग रहे थे इस तो मेरे बडू ऑप्शन थे पहला आप्शन कि मैं बी एसी उ खरिदा हुआ दूसरा आप्शन कि मैं एक्स्टेंशन वायर करीदें तो प्यास्यू चलिए अब श्टॉल करते हैं इसको श्टॉल करने के लिए कोई बड़ा काम ही करना है सिंपल ही हमें अपने केविनिट का बैक पैनल खोलना है इसमें हमारा फीमेल एड़ हो जाएगा जाले मैंसे खोल लेता हम उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ मेरा केबल स्टॉलिशन कंप्लीट हो गया आप देख सकते हैं यह मैंने पावर सप्लाई लगा दिया और यह मतरबोर्ट का ग्राफिक्स का कनेक्शन है दो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है चलिए मैं आपको बैक साइट से लिखा जाते हूँ से सिंपली मैंने से बाहर निकाला और जो ओरिजनल मदरवोर्ड जो पीएसी उसे निकला है कनेक्शन उसको जोड़ दिया और दूसरा हमारे यहां जोड़ गया है और यह अप साइट से अंदर चला गया है बाकी मैंने केबल बनेजमेंट कर दिया है और जो एक्स्टर वैस चलिए अपने सीप्यू को क्लोज करते हैं और इसके बाद पावर आउन करके देखते हैं यह हमने पावर आउन कर दिया हमारा सीप्यू और यह देखने में बहुत ही इच्छा लग रहा है प्रीमियम लुप दे रहा है होप आपको वीडियो पसंद आयो ऐसे यह और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिए अगर आप नए है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर आपको वीडियो से रिलेटिट कोई भी क्वेस्टेंस हो तो आप कमेंट में हुआ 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 है